नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त मनीष जाट और आप देख रहे हैं agritech master यूट्यूब चैनल। किसान भाइयों, आज मैं आया हूँ जंगीर कंपनी जो कि रायसिंह नगर राजस्थान के अंदर स्थित है और किसान भाइयों के लिए बेहतरीन से बेहतरीन मशीनें लेकर आती रहती है। जैसे कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं, ये ग्राउंड नट थ्रेशर हो गई, वो multicrop thresher हो गई, यहाँ पर आपको हार्वेस्टर भी मिल जाएंगे, यानी अलग अलग प्रकार के जो भी किसान भाई को खेती में इक्विपमेंट काम में आती है वो सभी प्रकार के यहाँ पर बनते हैं। किसान भाई, आज के इस शानदार वीडियो में हम बात करेंगे इस मक्के थ्रेशर के बारे में। किसान भाई, सबसे पहले आपको जानकारी दूं, इस मशीन पे आपको सब्सिडी भी मिल जाएगी, फाइनेंस भी हो जाएगा और ये जो मशीन है ये न्यू टेक्नोलॉजी पर किस प्रकार आधारित है, 2023 का जो लेटेस्ट मॉडल है, जंगीर कंपनी ने इसमें क्या बदलाव किया है, संपूर्ण जानकारी हम आपको वीडियो में देंगे। और आपको बता दूं किसान भाई, इसका एवरेज इतना रहने वाला है कि आपको मज़ा आ जाएगा। और किसान भाई, इसके अंदर डबल व्हील है, जिससे कि आपको ये प्रॉफिट होगा कि आपके पास जितना भी छोटा ट्रैक्टर है वो आराम से चलेगा। तो किसान भाई, इस मशीन के बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे, तो इस कमाल के वीडियो में अंत तक बने रहें। और जो दोस्त हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए वो चैनल को लाल बटन दबाकर फ्री में सब्सक्राइब करें। किसान भाई, ये मशीन केवल मक्का निकालेगी। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि चित्तौड़ का जो एरिया है और अपने बिहार की तरफ भी बहुत मक्के की फसल होती है, तो किसान भाई की डिमांड रहती है कि हमारे लिए कन्वेयर बेल्ट वाला लेकर आए, जिसकी कैपेसिटी भी ज़्यादा हो जाए, काम करने के अंदर भी ईजी रहे। तो किसान भाई, वो ये मशीन है। सबसे पहले इसके एलिवेटर के बारे में जानकारी देते हैं। अगर इस एलिवेटर की बात करें तो इस एलिवेटर की हाइट आठ फीट है। आप सीधा अपने कट्टे बोरी के अंदर भी ले सकते हैं और किसान भाइयों इसे सीधा आप अपने ट्रॉली के अंदर भी ले सकते हैं। स्प्रिंग लगी हुई है, ये ऑटोमेटिक रह जाएगा, ऐसा नहीं कि आपको नट बोल्ट की सहायता से बार बार करना पड़ेगा। और किसान भाई, जैसे इसकी अगली तरफ चलते हैं, ये देखिए, इसके अंदर मैं आपको सबसे पहले जानकारी दे दूं, इसके अंदर तीन मेन फैन है और दो अपने माल की सफाई के लिए काम में आने वाले फैन है, यानी हम इसे पांच फैन मशीन बोल सकते हैं। अगर इस फैन की बात करें तो ये मुख्यतः आपको किस में काम आएगा वो मैं आपको जानकारी देता हूँ। जब आपकी मक्की आएगी, भुट्टे से आप मक्की निकालोगे, उसके अंदर हल्का फुल्का कचरा आता है, तो ये फैन उस तरफ हवा फेंकेगा, जिससे कि आपके माल में अच्छी तरीके से ग्रेडिंग होगा और सफाई आएगी। और किसान भाई देखिए, यहाँ पर ये सरिया लगा हुआ, अगर बाई चांस भुट्टा उट्टा भी आ जाता है तो यहाँ पर रुक जाएगा, ज़्यादा कचरा माल के अंदर नहीं जाएगा, बिल्कुल भी सफाई के साथ आएगा। अगर आपको हवा कम करनी है, ज़्यादा करनी है, तो इस हैंडल के माध्यम से भी आप कर सकते हैं, आपको ऑपरेट करना बहुत ईजी हो जाएगा। और किसान भाई, सबसे महत्वपूर्ण ये देखिए कि कन्वेयर बेल्ट, अगर इसकी लेयर की बात करें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, चार पांच ये जो रबड़ की लेयर है ये इस पर लगी हुई है, चार पांच रबड़ की लेयर से बना हुआ है, मजबूत क्वालिटी का पट्टा है, जिससे कि यह नहीं कि कुछ समय चलने के बाद में, कुछ महीने चलने के बाद में पट्टा लूज हो गया, ख़राब हो गया, इस प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर आप अपना जो भी भुट्टा रहेगा वो इसके अंदर डालोगे। देखिए कि प्लेट किस प्रकार लगे हुए हैं, देखिए किसान भाई, ये यहाँ पर इसको बेंड दिया हुआ है, जिससे कि आपका जो भी भुट्टा रहेगा ये वापस इस तरफ नहीं आएगा। और इसकी जो ले जाने की जो निरंतर गति रहेगी वो एक समान रहेगी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं हर जो ये पत्तियां लगी हुई इनके बीच में समान गैप है, ये नहीं है कि कई बार दस भुट्टे एक साथ जा रहे हैं, पाँच जा रहे हैं, यानी निरंतर जो एक साथ चलते हैं वही चलें। अगर इसकी कैपेसिटी की मैं बात करूँ किसान भाई, तो इस मशीन की एक घंटे की साठ से सत्तर क्विंटल कैपेसिटी रहने वाली है, जो कि किसान भाई बहुत ही शानदार है। अगर इसकी बात करें तो ये भुट्टे के साथ भी निकाल देगा, अगर आपके छिलके निकले हुए हैं तो अभी कोई दिक्कत नहीं है। किसान भाई सबसे महत्वपूर्ण रहता है कि भुट्टे को एक अच्छी सफाई देने के लिए, मक्की को फिनिशिंग देने के लिए, दाना तोड़े नहीं फूटे नहीं, तो उसके अंदर जो नट आते हैं, जैसे कि वो इस प्रकार क्रॉसिंग टाइप में चलते हैं, अंदर वो अस्सी रहने वाला। अगर इसके ड्रम साइज की बात करें, कैपेसिटी कब बढ़ती है किसान भाई, जब उसकी ड्रम साइज ज़्यादा होगी। अगर इसकी ड्रम साइज की बात करें तो अड़सठ इंच यानी 68 इंच इसका ड्रम साइज है। और किसान भाई ट्रैक्टर लोड फ्री के लिए मुख्यतः ट्रैक्टर पर बैलेंस बना रहे, उसके लिए व्हील महत्वपूर्ण है, उसका दिल और धड़कन रहता है किसान भाई। इसमें दो व्हील मिलेंगे आपको, एक आगे की तरफ है, एक पीछे की तरफ है। और व्हील की हैवी की बात करी जाए तो वो भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा हैवी है, जिससे कि ट्रैक्टर लोड फ्री चलेगा। और किसान भाई देखिए कि यहाँ से आपका भुट्टा आएगा, यहाँ से सफाई करने के लिए अगर वो कचरा वचरा आता है तो इस हैंडल के माध्यम से भी आप अपने माल की सफाई के लिए भुट्टे को मतलब जो कचरा आता है उसकी हवा भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये जो चालने की गति है इसे भी आप अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं किसान भाई। इसे ऑपरेट करना बहुत ही ईजी है। और जैसे ही आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको टूल बॉक्स मिलता है, जिसमें आप अपने ज़रूरी औजार, नट बोल्ट, पाने, ग्रीस कैन यानी सब प्रकार से रख सकते हैं। और किसान भाई यहाँ पर आपको एक फैन मिलता है। किसान भाई जैसे अगले फैन की तरफ आते हैं तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं ये यहाँ से जो आपका भूसा बाहर आएगा। अगर आपको लगता है कि भूसे के साथ हल्के फुल्के दाने आने की शिकायत है तो आप इसको नीचा कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो भी मक्के का दाना रहेगा वो यहाँ से टकरा के नीचे गिर जाएगा। उसे आप वापस ग्रेडिंग कर लें और अपनी फसल के लिए तैयार कर सकते हैं। और किसान भाई जैसे इसकी अगली तरफ आते हैं तो आपको तीसरा व्हील यहाँ पर मिलेगा। और जैसे आप देख पा रहे हैं फर्स्ट व्हील जो कि सेम दोनों एक ही क्वालिटी के हैं, मजबूत हेवी क्वालिटी, जिससे कि बैलेंस बना रहे। और ये एक पेन, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ किसान भाई, ये जो वो अपना जो भुट्टा रहेगा, भूसा आएगा, उसको पीछे भेजने के लिए काम में आएगा। दाना नीचे गिर जाएगा, भूटे पीछे की तरफ चल जाएगा। और किसान भाई जैसे ही इसके आगे की तरफ चलते हैं, ये जो आप हुक अपने ट्रैक्टर से जोड़ने का जो सिस्टम देख पा रहे हैं, इसे भी आप अपनी इच्छा अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। कई ट्रैक्टर में ऊपर आता है, कहीं में नीचे आता है, तो वो अपनी इच्छा अनुसार आप सेट कर सकते हैं। भाई देखिए कि यहाँ पर ये दो नट बोल्ट दिए हुए हैं, इससे आप अपनी बेल्ट को टाइट और लूज कर सकते हैं। अगर बेरिंग की बात करें, सबसे महत्वपूर्ण रहता है किसान भाई लंबे समय तक अगर मशीन चले तो देखिए कि इसके बेरिंग देखिए किसान भाई कितने हाई क्वालिटी के यहाँ पर इसमें बेरिंग पेडिसल दिए हुए हैं, जैसे कि 512 नंबर के, जो कि एक बेस्ट क्वालिटी जानी जाती है। और जैसे आप ऊपर देख पा रहे हैं तो देखिए कि गियर बॉक्स लगा हुआ है। किसान भाई आपको गियर बॉक्स में भी ऑयल ग्रीस कंप्लीट मिलेगा, आपको कंप्लीट मशीन मिलेगी, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं।
किसान भाई, मैंने इस मशीन के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दी। अब बात करते हैं कि आपको सब्सिडी किस प्रकार मिलेगी। तो आप अपने ग्राम सेवक से बातचीत करें, सब्सिडी किस प्रकार मिलेगी वो आपको जो कागज़ लगेंगे उसे आप ऑनलाइन करवा सकते हैं। और किसान भाई, इस पर फाइनेंस सुविधा भी हो जाएगी, जो कि आप अपने नज़दीकी बैंक में जाकर अपना सिविल स्कोर चेक करवाकर अपनी सहायता अनुसार इस मशीन पे फाइनेंस भी करवा सकते हैं। किसान भाई, मैंने इस मशीन के बारे में संपूर्ण जानकारी दी। अब आपको बताते हैं कि आपको किस प्रकार मिलेगी। जो आपको स्क्रीन पर नंबर दिख रहे हैं उनसे आप संपर्क कर कर इस मशीन के बारे में संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं कि हमें किस प्रकार मिलेगी, कितने दिन का समय लगेगा, हमारे नज़दीक कौन सा डीलर है और कितने दिन का टाइम लगेगा, हम यहाँ पर किस प्रकार विजिट कर सकते हैं। अगर आप वीडियो कॉल करके माध्यम से भी इसे लाइव देखना चाहते हो भी देख सकते हैं। और मैं बहुत जल्द इसका लाइव वीडियो सीधा केस से किसान भाई के साथ आपके साथ शेयर करूँगा। तो किसान भाई, फिर मिलते हैं एक और ऐसे शानदार और कमाल के वीडियो में। तब तक जय जवान जय किसान।